हेलो एवरीवन, आज है सेकंड नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Adani Power के बारे में। देखिए नतीजे आए इसके और जैसे ही रिजल्ट्स आए ना, 365 से छलांग लगाकर 390 तक चला गया। ये एक बड़ी तेज़ी आई, लेकिन वो जो तेज़ी थी ना वो बस कुछ क्षण की तेज़ी थी, उसके बाद लगातार गिर गया। लेकिन फिर भी दो परसेंट की तेज़ी पर ये क्लोज हुआ और तकरीबन तीन सौ बहत्तर रुपये के आसपास अभी ये ट्रेड कर रहा है। मतलब मार्केट बंद हो चुका है, तीन सौ बहत्तर रुपये के आसपास ये क्लोज हुआ है। बातचीत करेंगे उसके बारे में, जो नंबर्स आए हैं, साथ ही साथ भैया क्या चीज़ यहाँ पर चल रही है। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ बहत्तर रुपये का शेयर है Adani Power का, दो परसेंट की तेज़ी, जैसे ही रिजल्ट आए एकदम से छलांग लगाई, लेकिन बाद में वापस गिरा ये। अगर आप पिछले एक महीने का ग्राफ देखो तो लगातार पहले गिर रहा था, तीन सौ बारह पे गया, वहां से तेज़ी पकड़ी इसने और बड़ी तेज़ी थी, तीन सौ बहत्तर पे आया ये। और देखा जाए तो पिछले एक हफ्ते के अंदर बीस परसेंट की रफ्तार पकड़ चुका है ये शेयर। तीन सौ बारह से तीन सौ बहत्तर पे पहुंचा है पिछले एक ही हफ्ते में, बीस परसेंट की बड़ी तेज़ी इसने दिखाई है, जो कि काफ़ी बड़ी तेज़ी है मेरे हिसाब से, ऑलमोस्ट बीस परसेंट की तेज़ी है। पिछले एक साल में अगर आप देखोगे तो दस साढ़े दस परसेंट का ग्रोथ है। गिरावट बनी थी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, हालांकि उससे पहले ही गिरना शुरू हो चुका था ये, और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद और बड़ी गिरावट आई, उसके बाद लगातार तेज़ी आई, चार सौ रुपये के आसपास शेयर गया, फिर गिरा, अब फिर से अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा है, कोशिश ज़रूर कर रहा है अटेम्प्ट करने की। और जो नंबर्स आए हैं वो भाई साहब एवरेज नंबर है, लेकिन अच्छे नंबर मैं कहूँगा, क्योंकि उसी के चलते तेज़ी भी थी। अगर हम यहाँ पर देखें डीप डाउन जाए अगर नंबर्स के, के लिहाज से, रेवेन्यू फ्रॉम, फ्रॉम ऑपरेशंस अगर हम देखें तो अच्छे हैं, बारह हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ के आसपास के इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है, जो इससे पहले के क्वार्टर में ग्यारह हज़ार करोड़ थे और पिछले साल इसी क्वार्टर में सात हज़ार पैंतालीस करोड़ के थे। अदर इनकम की बात करें तो वो भी एक हज़ार नौ सौ पैंतालीस करोड़ की है, कुल मिलाकर चौदह हज़ार नौ सौ पैंतीस करोड़ की इनकम हुई है, जो इससे पहले के क्वार्टर में अट्ठारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की थी। हालांकि तब अदर इनकम सात हज़ार करोड़ के आसपास की थी। अगर यहाँ पर देखें पिछले साल इसी क्वार्टर में आठ हज़ार चार सौ पैंतालीस करोड़ की इनकम थी, तो देखा जाए तो इस बार की इनकम जो है वो पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम ज़रूर देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर अब हम, हम रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन देखेंगे तो वो अच्छे लगेंगे, ठीक है। और जहाँ तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो भाई साहब अच्छा प्रॉफिट है इनका, छः हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ का प्रॉफिट है, जो इससे पहले के क्वार्टर में आठ हज़ार सात सौ साठ करोड़ का था, तो उसके मुकाबले कम प्रॉफिट हुआ है।
और पिछले साल इसी क्वार्टर में छः सौ पचानवे करोड़ का था। अगर आप न्यूज़ वगैरह देखोगे ना तो आपको पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन के लिहाज से दिखाया जाएगा, मतलब 800 परसेंट नौ सौ परसेंट का ग्रोथ आया, उस तरीके की हेडलाइंस आपको चमकती हुई आज के टाइम पर नज़र मतलब नज़र आने वाली है। हालांकि अच्छी बात है, ऐसे ही जनरली मेजर करा भी जाता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो इनकी जो इनकम हुई है वो 14,935 करोड़ की हुई है और जो खर्चे हुए हैं वो 9,712 करोड़ की है और जो प्रॉफिट होता है टैक्स पहले का प्रॉफिट वो 5,223 करोड़ का है। लेकिन बाद में आफ्टर टैक्स अगर आप देखो तो भैया 6,600 करोड़ चला गया। यहाँ पर डिफर्ड टैक्स क्रेडिट यहाँ पर आया है, 1,370 करोड़ इनको मिला है डिफर्ड टैक्स क्रेडिट के तौर पर, जबकि इससे पहले के कोई क्वार्टर में वो सिर्फ 40 करोड़ का था। तो देखा जाए यहाँ पर तो अगर हम इनकम से खर्चे को निकालेंगे तो वो बनता है 5,223 करोड़ का, लेकिन यहाँ पर मिला ज़रूर है और यही वजह है कि उसकी वजह से नंबर और ज़्यादा यहाँ पर बड़ा आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि अच्छी बात है, कोई बुरी चीज़ नहीं है ये। और जहाँ तक देखा जाए नंबर्स अच्छे हैं, बुरे नहीं हैं। रीज़न ये है कि सितंबर क्वार्टर में जनरली नंबर बहुत ज़्यादा ख़राब आते हैं और मतलब पावर कंपनियों के, ठीक है, क्योंकि कंजम्पशन कम होता है, डिमांड कम होती है, तो जिसके चलते अगर आप देखो तो नंबर ख़राब आते हैं, लेकिन इसके नंबर अच्छे आए हैं और ये एक अच्छी बात है। जैसे कि मैंने कहा कि नंबर्स अगर आप देखोगे ना, हेडलाइंस अगर आप देखो तो यही देखने को मिलेगा कि भाई नेट प्रॉफिट में 850% का जंप आया अगर आप ईयर ऑन ईयर बेस पे काउंट करते हैं तो ये आपको देखने को मिलेगा, हर जगह देखने को मिलेगा और ये गलत नहीं है, ठीक है, ये सही है, ये गलत नहीं है यहाँ पर। और देखा जाए तो Adani Power ने अपनी कैपेसिटी को बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ाया है पिछले कुछ टाइम में। और तो और कंपनी को लेकर अगर हम देखें तो भैया अदानी ग्रुप की एक लौती ऐसी कंपनी है जिसका पीई रेशियो जो है वो एवरेज इंडस्ट्री पीई से कम है, 9.5 के आसपास है। कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन एटलीस्ट मैं ये कहूँगा कि अभी जो अच्छी खबर आई है वो खरीदारी के मौके नहीं है। ये मेरा मानना है, ठीक है, मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन ये मेरा मानना है कि वो खरीदारी के मौके नहीं है। क्योंकि पहली चीज़ तो ये कि चार सौ रुपये का एक, एक रजिस्टेंस बैठा हुआ है, और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि जनरली ये पीरियड थोड़ा सा डाउनवर्ड्स ट्रेजेक्टरी का रहता है, डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी का ये पीरियड रहता है जनवरी फरवरी तक। फरवरी से वापस तेज़ी दिखाना शुरू करेगा, वो जून जुलाई तक चलती रहेगी। और जहाँ तक बात करें मार्केट कैप की, तो 1,40,000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। कंपनी के नंबर्स देखा जाए तो भैया इस क्वार्टर में अच्छे आए हैं, बुरे नहीं हैं। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास 69.56% की होल्डिंग है, जो पहले इससे पहले के क्वार्टर में 74.97% हुआ करती थी। मतलब कि प्रमोटर ने बिकवाली करी, लेकिन प्रमोटर ने बिकवाली भी किनको करी, जो बेचने वाले नहीं हैं अपने शेयर्स, और वो है एफ आईज।
11.95% की एफ I की होल्डिंग बढ़ के 17.51% पर आ गई। मतलब प्रमोटर ने अपने शेयर सीधे सीधे एफ I को बेच दिया, उनको जो बेचेंगे नहीं अपने शेयर्स। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इतनी बड़ी क्वांटिटी 69.56% प्रमोटर के पास है। इसके अलावा एफ I के पास 17.51% की होल्डिंग है। पब्लिक में आपको 12.18% की होल्डिंग देखने को मिलेगी, लेकिन पब्लिक में रिटेल इन्वेस्टर का पोर्शन अभी भी यहाँ पर कम होगा। अदर पार्टीज बहुत बड़ी क्वांटिटी में होंगी, जो अगेन ऑपरेटर बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको नज़र भी आते हैं। हालांकि देखा जाए तो एक अच्छी बात यह है कि पिछले कुछ टाइम में म्यूचुअल फंड्स ने बड़ी खरीदारी करना शुरू करा है। 0.01% की होल्डिंग 0.04% पर आती है और अभी 0.74%, तो बड़ी क्वांटिटी कह सकते हैं कि यहाँ पर म्यूचुअल फंड्स की तरफ से ऐड करी गई है। और देखो पावर सेक्टर डेफिनेटली आने वाले टाइम में अच्छा खासा परफॉर्म करने वाला है और जो कंपनियां इस सेक्टर से जुड़ी हुई है डेफिनेटली मोटे प्रॉफिट छापने वाली, उसमें कोई शक की बात नहीं है। Adani Power भी अच्छा खासा पैसा लॉन्ग टर्म में छापने वाली है, कोई शक की बात उसमें नहीं है। लेकिन जो मैं कह रहा हूँ कि ये जो 3 महीने का टाइम पीरियड होता है, ये एक ऐसा पीरियड होता है पावर सेक्टर के लिए जहाँ पर डिक्लाइन एक्सपेक्टेड होता है और यही वजह है कि एटलीस्ट मैं इस टाइम पे एंट्री लेना पसंद नहीं करूँगा। अगर आप देखो 2022 में अगस्त में 22 अगस्त को चार सौ बत्तीस रुपये का शेयर था। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट तो 2023 की, मतलब 2023 की शुरुआत में आई थी, ठीक है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट अगर हम देखें तो ये उससे पहले ही गिरना स्टार्ट, चार सौ बत्तीस रुपये से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने से पहले ये 275 पे तो ऑलरेडी आ चुका था, तो लगातार ये गिर रहा था। हालांकि नंबर्स भी सितंबर क्वार्टर के ख़राब आए थे, दिसंबर क्वार्टर के भी ख़राब आए थे पिछले क्वार्टर में, हम सब जानते हैं, और वो भी थोड़ा सा यहाँ पर इम्पैक्ट डालता नज़र आया। तो यहाँ पर ये चीज़ ज़रूर है, वो, वो कंपनी ख़राब नहीं है, डेफिनेटली ख़राब नहीं है, लेकिन ये कुछ चीज़ें हैं जो इनको शॉर्ट टर्म के लिए सेक्टर और वाइज परेशान कर सकती है। लेकिन नज़र रखिए इसके ऊपर, और मैं यही कहूँगा कि अगर आपके पास है, दोबारा अगर ये 380-400 के रेंज में जाता है तो प्रॉफिट टेकिंग के मौके ज़्यादा बनेंगे, ना कि खरीदारी के मौके बनेंगे, क्योंकि वहाँ पे अगर आप बाइक करते हो तो रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। दोबारा खरीदारी के मौके मेरे हिसाब से फरवरी महीने में ढूंढने चाहिए, जनवरी फरवरी में ढूंढने चाहिए, और ये मेरा मानना है, बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँ उससे पहले एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। ये वही लोग हैं जो शेयर बाजार में बड़ा गेम खेलते हैं, इनके पोर्टफोलियो में आपको ज़्यादातर स्मॉल कैप और मिड कैप शेयर भी मिल जाएंगे। तो देर की इस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा अदानी ग्रुप की एक और कंपनी है अदानी एंटरप्राइज, जिसके भी आज नतीजे आए और जैसे ही रिजल्ट आए ना, एकदम से साठ रुपये ये गिर गया नीचे, क्योंकि नंबर्स इसके अच्छे नहीं आए हैं। और बहुत जल्दी इसके ऊपर भी वीडियो आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.